दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं इस digital ampere meter और volt meter की। दोस्तों ampere meter एक आपने देखा होगा सुई वाला, वो कई बार ख़राब हो जाता है क्योंकि उसमें एक वायर गुजारना पड़ता है हमें, तो वो टर्मिनल गर्म होकर ख़राब हो जाता है। तो हमने इसमें डिजिटल एम्पियर और volt meter लगाया है और ये 3 फेस का हमने एक board बनाया है जिसे समर्सिबल 3 फेस चलेगा साढ़े सात एच पी का, और हमने इसमें ऑटो स्विच भी लगा दिया है। तो आप देख सकते हो हमने ये ऑटो स्विच लगाया है, ये है 3 फेस का। तो दोस्तों इसमें हमने जो ampere meter और volt meter लगाया है वो डिजिटल लगाया है ताकि ये आगे प्रॉब्लम ना करे। और इसमें सीटी कॉइल होता है, इसमें हम सीटी कॉइल होने के कारण ये एम्पियर बताता है और वोल्ट का इसमें कनेक्शन होता है। तो दोस्तों ये आपको जो स्टार्टर दिखा दिखाई दे रहा है ये ओनली डायरेक्ट इसमें डेल्टा है, यानी इसमें 3 वायर वाला ये स्टार्टर हमने इसमें लगाया है और इसमें हमने ऑटो स्विच लगा दिया है और digital ampere meter लगा दिया है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको ये video पसंद आया होगा। अगर आप पसंद आता है तो कमेंट में मेरे को ज़रूर बताइएगा कि आपको ये ampere meter कैसा लगा। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए नमस्कार।